नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है शिवम और HomeSciencejunction पर आप सभी का स्वागत है। तो लास्ट क्लास में हम कर रहे थे नंबर सीरीज। नंबर सीरीज से जुड़ा हुआ ही आज का नया टॉपिक है missingnumber, या फिर हिंदी में बोले तो लुप्त संख्याएँ। तो ये टॉपिक है नंबर सीरीज से ही जुड़ा हुआ है। तो देखते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। तो जो हम नंबर सीरीज कर रहे थे उसमें हमने बहुत सारे क्वेश्चन भी किए थे। तो सीरीज में संख्याएं चल रही थी जैसे कि दो, चार, छः और क्वेश्चन मार्क, और आपसे पूछ रखा था कि भाई इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। ऐसे ही दो, चार, छः, आठ, नौ, ऐसे एक सीरीज थी और आपसे पूछ रहा था कि भाई इसमें गलत संख्या कौन सी है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन थे हमारे नंबर सीरीज में। लेकिन अगर मैं missingnumber की बात करूं, missingnumber में आपको कॉलम और पंक्तियां या फिर कहें रो, इसके फॉर्म में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि ये है कॉलम सी वन, ये है कॉलम सी टू, ये है कॉलम सी थ्री। हिंदी में बोले तो स्तंभ, कॉलम को बोलते हैं स्तंभ और रो को बोलते हैं पंक्तियां। ये है आपकी आर वन, ये है are to और ये है आर थ्री. तो इस प्रकार से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इन्हें सॉल्व करने का हमारा तरीका होता क्या है कि या तो हम दो पंक्तियों को यूज करके तीसरी बना लें, जैसे कि आर थ्री are to का यूज करके बना लें हम आर वन, या फिर आर वन आर थ्री का यूज करके are to बना लें, या तो ऐसे कर सकते हैं, या फिर कॉलम का यूज करके भी हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सी वन सी टू का यूज करके या तो सी थ्री बना लें, सी वन सी थ्री का यूज करके या तो सी टू बना लें, या फिर सी थ्री सी टू का यूज करके सी वन बना लें। तो कैसे भी हम अपना क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। वो क्वेश्चन का हमें देखना होगा कि किस, कौन सी टेक्निक से हमारा आंसर आने वाला है। क्वेश्चन जो सॉल्व होगा ऐसे भी हो सकता है कि भाई इनमें कुछ लॉजिक बन रहा हो, या फिर ऐसे भी बन सकता है कि यहाँ पर कुछ लॉजिक बन रहा हो, तो कुछ भी हो सकता है। और यहाँ पे ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि भाई गुणा होगी, भाग होगी, प्लस होगा या फिर माइनस होगा, स्क्वायर होगा या क्यूब होगा, कुछ भी ऑपरेशन हम लगा सकते हैं जैसा हमारा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा। तो हम क्या क्या यूज़ कर सकते हैं भाई, प्लस माइनस, प्लस माइनस, गुणा, भाग, स्क्वायर या फिर क्यूब, ये सारी चीज़ें यूज हो सकती हैं। या फिर ऐसे भी हो सकता है कि दो चीज़ें एक साथ लग जाएं कि भाई स्क्वायर करके कुछ प्लस माइनस हो रहा हो या फिर गुणा करके कुछ प्लस माइनस हो। तो कुछ भी यूज़ करके हम अपने क्वेश्चन के जो हमारा आंसर है उस तक हमें पहुंचना है। वो क्वेश्चन देख के पता चलेगा कि हम उसमें कौन सा ऑपरेशन लगाएंगे और वो सारी चीज़ें कैसे क्लियर होंगी जब हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन कि भाई क्वेश्चन है आपके सामने, ये क्वेश्चन नंबर वन है ना। तो आपको बताना है कि भाई जैसे ये आपका स्तंभ है दो छः चार, चार दो क्वेश्चन मार्क छः चार दो। और पंक्तियाँ कैसे हैं? पंक्तियाँ होती हैं ऐसे दो चार छः छः दो चार चार क्वेश्चन मार्क दो। तो ये आपको तीन पंक्ति और तीन स्तंभ का आपका क्वेश्चन है। ऐसे भी हो सकता है कि तीन पंक्तियाँ हो और उसमें चार स्तंभ हो, या फिर तीन स्तंभ हो और चार पंक्तियाँ हो। कैसे भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो ये क्वेश्चन है आपके सामने, आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो जैसे कि इस क्वेश्चन की मैं बात करूं, ये तो काफ़ी इजी सा क्वेश्चन है। कैसे कि भाई ये दो चार छः चार दो नंबर रिपीट रिपीट से हमें दिख रहे हैं। एक तरीका क्या हो सकता है कि इसमें भी अगर मैं स्तंभ की बात करूं या फिर कॉलम की बात करूं तो यहाँ पर क्या है भाई, इस वाले कॉलम में है दो छः चार, इस वाले में क्या है छः चार दो और यहाँ पर है चार दो, तो क्या आ जाएगा छः मिसिंग है। एक तो तरीका ये हो सकता है। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि भाई अगर मैं कॉलम की ही बात करूं या फिर इसे हम पंक्ति के थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं, तो अगर मैं इन्हें जोड़ लूँ तो कितना हो जाएगा दो छः चार, तो दो छः आठ, आठ चार बारह। ऐसे ही अगर मैं इसे जोड़ लूँ तो कितना हो जाएगा भाई छः प्लस चार दस, दस और दो बारह। ऐसे ही हम इसे भी जोड़ लेते हैं तो कितना होगा चार दो छः, छः में क्या जोड़ दूं कि बारह हो जाए, तो आप कहेंगे कि छः में छः जोड़ दो जिससे आ जाए हमारे पास बारह। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आ जाएगा छः, सी ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। इसे हम पंक्ति के थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? अगर हम पंक्ति के थ्रू सॉल्व करें तो इन्हें ऐड कर लेंगे। कैसे? दो चार छः और छः बारह, ऐसे ही छः दो आठ चार बारह, और ऐसे ही चार दो छः, छः में क्या जोड़ दें कि बारह आ जाए, तो छः में छः जोड़ दो आ जाएगा बारह। तो पंक्ति या कॉलम कैसे भी हम सॉल्व कर सकते थे, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। नहीं तो सब में ऐसा नहीं होगा कि भाई कॉलम और पंक्ति का यूज़ करके आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लें। सब में कुछ अलग अलग चीज़ें हम लगाएंगे, अलग अलग मेथड यूज़ करेंगे, उससे हम अपने आंसर तक पहुंचेंगे। तो ये तो आपका इजी सा क्वेश्चन था, तो ये हमने कर लिया और हमारा आंसर क्या आ गया, सी ऑप्शन हो गया हमारा करेक्ट ऑप्शन। के क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा, छः आएगा। समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो है आपके पास दो छः पाँच सत्तावन दो सौ पच्चीस क्वेश्चन मार्क सात तीन दो, और चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। आपको बताना है कि सही आंसर आपका क्या होगा। आपको यहाँ पर अप्रोच लगानी है कि किस अप्रोच से हम अपने क्वेश्चन के आंसर तक पहुंच सकते हैं, और वो अप्रोच क्या हो सकती है भाई, या तो ऊपर से नीचे लग रही हो यहाँ पर, या फिर ऐसे लग रही हो, या फिर इन दो का यूज़ करके हम तीसरा बना रहे हों, ये दो का यूज़ करके ये तीसरा, ये दो का यूज़ करके ये तीसरा, है ना। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि जैसे यहाँ पर ये है दो छः पाँच सात तीन दो, लेकिन ये संख्याएं जो बीच वाली हैं ये है फिफ्टी सेवन और ये है टू टू फाइव या फिर दो सौ पच्चीस। तो ये संख्याएं जो हैं ये बड़ी दिख रही हैं। तो जहाँ पर भी ऐसा होगा कि दो बड़ी संख्याएं दिख रही होंगी, मतलब ये है छोटी संख्याएं और ये है बड़ी संख्याएं, तो कुछ ऐसा हो रहा होगा कि भाई ये छोटी संख्याओं को यूज करके हम बड़ी संख्या बना रहे होंगे।
इन दोनों को यूज़ करके हम तीसरी संख्या बना लेंगे, इन दोनों को यूज़ करके हम ये तीसरी संख्या बना लेंगे। ऐसा ही ज़्यादातर केस में होता है, सब में नहीं होता लेकिन ज़्यादातर में ऐसा ही होता है कि जब ऐसे दो संख्याएं छोटी दी गई हों और एक बड़ी संख्या हमें दिख रही हो तो ज़्यादातर केस में ऐसा ही होता है कि हम छोटी संख्याओं को यूज़ करके एक बड़ी संख्या बनाते हैं। तो यहाँ पर वो अप्रोच लगाने की कोशिश करते हैं कि देखते हैं कि हम अपने आंसर तक पहुँचते हैं या नहीं। तो अगर हम मान लें कि भाई दो और सात का यूज़ करके सत्तावन बना होगा तो कैसे बन सकता है? यह है सत्तावन, ये है दो और ये है सात। तो हमें दो और सात का यूज़ करके सत्तावन बनाना है, तो कैसे बना सकते हैं? अगर मैं दो का स्क्वायर कर दूं तो कितना आ जाएगा हमारे पास? दो का स्क्वायर आ जाएगा हमारे पास चार। और ऐसे ही अगर मैं सात का स्क्वायर करूं, सात का वर्ग कितना आ जाएगा हमारे पास? Forty nine. तो उनचास और मैं चार को जोड़ूं तो कितना आ जाएगा भाई हमारे पास? उनचास और चार को जोड़ देता हूं तो कितना आ जाएगा? Fifty three. लेकिन ये कितना है? Fifty seven. कितने की और की आवश्यकता है हमें? चार की आवश्यकता और है। तो फिर यहाँ पर क्या हुआ होगा भाई? दो का क्यूब हुआ होगा। ये जो दो है इसका क्या हुआ होगा? क्यूब हुआ होगा। देखिए कैसे, अगर मैं इसका क्यूब कर दूं तो दो का क्यूब कितना होता है? आठ। ऐसे ही सात का स्क्वायर कर दूं तो कितना होता है? उनचास। तो उनचास और आठ कितना होता है? सत्तावन। तो ये बन गया हमारा सत्तावन। तो यहाँ पर देखते हैं कि यही सेम लॉजिक लगा के हमारा 225 बनता है क्या? ये हमने ये लॉजिक लगा के कि भाई दो का क्यूब कर दिया और सात का स्क्वायर कर दिया और उन्हें जब हमने जोड़ा तो बन गया हमारे पास सत्तावन। अब देखते हैं कि क्या सेम लॉजिक यहाँ पर भी लगेगा। अगर सेम लॉजिक यहाँ पर भी लग के हमारा 225 बन गया तो हम समझ जाएंगे कि भाई दो और पाँच के साथ हम सेम लॉजिक लगाएंगे अपने क्वेश्चन मार्क को जो है निकालने के लिए, और वो हमारे ऑप्शन में भी मैच हो, पता चले कि हमने इन दो में लॉजिक लगाया और तीसरे में भी सेम लॉजिक लगा दिया, लेकिन हमारे पास ऑप्शन तो है ही नहीं, तो हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी चलना पड़ेगा। तो देख लेते हैं, छः का क्यूब करोगे आप, छः का क्यूब होता है 216 और यह इसका क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है। तो तीन का स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा? नौ। तो सोलह नौ होता है पच्चीस, तो यहाँ पर आ गया दो सौ पच्चीस। तो ये दो सौ पच्चीस है। अब सेम लॉजिक यहाँ पर भी लगाते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या वो जो हमारा आंसर आया वो हमारे चार ऑप्शन में प्रेजेंट है या फिर नहीं है। तो पाँच का क्यूब करोगे तो कितना आ जाएगा भाई? पाँच का क्यूब आ जाएगा हमारे पास एक सौ पच्चीस और इसका क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो दो का स्क्वायर होता है चार, एक सौ पच्चीस में चार जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा? एक सौ उनतीस। देखते हैं एक सौ उनतीस डी ऑप्शन में है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई? एक सौ उनतीस। तो ये हो जाएगा हमारा सही आंसर। समझ में आया? चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है तीन दो तीस सात पाँच एक सौ पचहत्तर चार छः क्वेश्चन मार्क। मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में आपको बताया कि अगर बाकी संख्याएं छोटी दिख रही हो और एक संख्या बड़ी दिख रही हो तो ज़्यादातर केस में ऐसा ही होता है कि दो छोटी संख्याओं को यूज़ करके हम तीसरी संख्या बना रहे होंगे। दो छोटी यूज़ करके तीसरी संख्या बन रही होगी, ऐसे ही दो छोटी यूज़ करके तीसरी संख्या बन रही होगी। ऑप्शन में भी अगर आप एक बार नज़र लगाएं तो यहाँ पर है भाई चार छः सात पाँच तीन दो, और ये ऑप्शन देखिए एक सौ पैंतीस, एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ चालीस, बड़ी बड़ी संख्याएं हैं ना। तो ऐसा ही कुछ हुआ होगा कि दो छोटी संख्याएं यूज़ करके ये तीसरी वाली बड़ी संख्या बनी होगी। ऐसे ही ये चार छः यूज़ करके कोई बड़ी संख्या बनी होगी इन चार में से। तो अब देखते हैं कि भाई तीन दो का यूज़ करके हम कैसे अपना तीस बना सकते हैं। तो ये है तीन, ये है दो, और हमें बनाना कितना है तीस। देखते हैं कैसे बना सकते हैं। तीन के दो से गुणा करूं तो कितना हो जाएगा छः, और छः की पाँच से गुणा कर दूं तो कितना आ जाएगा तीस। देखते हैं यहाँ पर फॉलो होता है ये लॉजिक या नहीं। सात की पाँच से गुणा कर दूं तो कितना आ जाएगा पैंतीस, और पैंतीस की पाँच से गुणा करूं तो कितना आ जाएगा भाई पाँच पंजे पच्चीस, पाँच ते पंद्रह दो सत्रह, एक सौ पिछहत्तर ये बन गया। देखिए ऐसे ही हमने यहाँ क्या किया था, तीन की दो से गुणा करी छः और छः की पाँच से गुणा कर दी। सेम यहाँ पर किया कि सात की पाँच से गुणा करी पैंतीस और पैंतीस की पाँच से गुणा कर दी। सेम हम यहाँ पर करेंगे कि चार की छः से गुणा करेंगे चौबीस और चौबीस की कर देंगे पाँच से गुणा। तो चौबीस गुणा पाँच कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, पाँच दूनी दस और दो बारह, एक सौ बीस। सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर कितना आ जाएगा एक सौ बीस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर। समझ में आया होगा कि जहाँ भी भाई ये बड़ी संख्या दिखाई दे तो ज़्यादातर केस में ऐसा ही होगा कि छोटी संख्याओं को यूज़ करके जो बड़ी वाली संख्या है वो बन रही होगी। तो तीसरा क्वेश्चन हमने कर लिया। देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है आपके पास पंद्रह दो सौ पच्चीस तीस सात सत्तर बीस तीन क्वेश्चन मार्क और ये है आठ। तो आप यहाँ पर देखो कि यहाँ पर भी सेम हमें वही चीज़ दिखाई दे रही है। कैसे, पंद्रह तीस दो सौ पच्चीस सात बीस सत्तर, तो ये बीच वाली जो संख्या है ये इन दोनों से बड़ी है। तो क्या पता ऐसा हुआ हो कि भाई ये छोटी वाली संख्याओं को यूज़ करके ये बड़ी बन रही हो, तीस तीसरी जो संख्या है पंद्रह तीस का यूज़ करके दो सौ पच्चीस बनी हो, है ना, ऐसे हो सकता है। तो चलिए ट्राई करते हैं। तो पंद्रह तीस का यूज़ करके आप कैसे दो सौ पच्चीस बना सकते हैं ये बताइए कि भाई पंद्रह और तीस का यूज़ करना है और हमें बनाना कितना है दो सौ पच्चीस। तो देखते हैं कैसे बन सकता है। पंद्रह की तीस से अगर मैं गुणा करूं तो कितना आ जाएगा भाई, पंद्रह या पैंतालीस, चार सौ पच्चीस।
चार सौ पचास। पंद्रह की तीस से गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा? चार सौ पचास। और चार सौ पचास का आधा होता है दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस, तो ये बन गया दो सौ पच्चीस। अब सेम देखते हैं कि यहाँ पर हमारा लॉजिक फॉलो होता है या फिर नहीं होता है। सात की बीस से गुणा करूँगा तो कितना आ जाएगा? एक सौ चालीस। और एक सौ चालीस का अगर मैं आधा कर दूँ तो कितना आ जाएगा? सत्तर। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि ये सेम लॉजिक जो दो हमारी पंक्तियों में लगा सेम लॉजिक यहाँ पर और यहाँ पर, क्या सेम लॉजिक लगाने से हमारा जो आंसर आएगा वो ऑप्शन में है या फिर नहीं है। तो भाई ये है तीन, ये है आठ, आठ की तीन से गुणा करूँ तो कितना आ जाएगा? चौबीस। तीन अट्ठे चौबीस, और चौबीस का अगर मैं आधा कर दूँ तो कितना हो जाएगा? बारह। बारह ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर क्या आ जाएगा फिर? बारह आ जाएगा। समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपके पास चार आठ बीस नौ तीन पंद्रह छः छः और फिर क्वेश्चन मार्क। आपको बताना है कि इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, है ना, तो आपको पता करना है कि भी क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो देखते हैं क्या लॉजिक लग सकता है यहाँ पर। चार आठ बीस नौ तीन पंद्रह छः छः क्वेश्चन मार्क। तो फिर भैया चार आठ से बड़ी संख्या है ये भी, और ये भी नौ तीन से बड़ी संख्या है पंद्रह। तो ऐसा हुआ हो सकता है कि भाई ऐसा हुआ हो कि इन दोनों का यूज़ करके ये तीसरी संख्या बन रही हो। चलिए देख लेते हैं ट्राई करके, ट्राई करने में क्या जाता है। चार आठ का यूज़ करके आपको बीस बनाना है, तो आप बताइए कैसे बना सकते हैं चार आठ का यूज़ करके। तो अगर मैं बात करूं आठ दूनी सोलह और चार होता है बीस, तीन दूनी छः और नौ होता है पंद्रह। हाँ भाई, तो ऐसे हो सकता है ये क्वेश्चन। कैसे? आठ की दो से गुणा कर दो, गुणा दो सोलह और उसमें ये जोड़ दो चार। ऐसे तीन की दो से गुणा कर दो छः और इसमें जोड़ दो नौ। ऐसे छः की दो से गुणा कर दो और जोड़ दो उसमें छः, तो कितना आ जाएगा? छः दूनी बारह और छः अट्ठारह। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? अट्ठारह। बी ऑप्शन में है तो बी ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। हमने क्या किया यहाँ पर कि भाई आठ की दो से गुणा करी तो कितना हो गया? सोलह। सोलह में ये चार जोड़ दिया तो आ गया हमारे पास बीस। ऐसे ही तीन में दो की गुणा कर दी तो कितना आया? छः। छः में ये नौ जोड़ दिया तो कितना आ गया हमारे पास? पंद्रह। सेम हमने काम यहाँ पर किया, छः से गुणा कर दी किसकी? दो की, तो छः दूनी बारह, बारह में ये छः जोड़ दिया तो कितना आ गया हमारे पास? अट्ठारह। और अट्ठारह ऑप्शन में भी था। अगर ऐसा होता कि भाई ये अट्ठारह जो है हमारे ऑप्शन में प्रेजेंट ना होता तब हमें कुछ और लॉजिक लगाना पड़ता, क्योंकि चार ऑप्शन है, ऑप्शन में से ही तो हमें अपना आंसर बताना है। हम ऐसा तो है नहीं कि एग्जाम में चार ऑप्शन दिए गए हैं, अपने पास से कुछ भी आंसर लिख के आ जाएंगे। जो चार ऑप्शन में आंसर अगर हमारा मैच होगा तभी हम टिक करेंगे, अगर नहीं होगा तो फिर हम दूसरी अप्रोच को फॉलो करेंगे। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः है आपके पास सात पाँच तीन एट्टी थ्री।
Six four two fifty six eight nine one और यहाँ पर है क्वेश्चन मार्क। तो भाई मैंने आपको बताया था कि अगर रो में या फिर कॉलम में अगर एक बड़ी संख्या दिख रही हो तो ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि छोटी संख्याओं को यूज़ करके ये बड़ी वाली संख्या बन रही होगी, जैसे कि यहाँ पर है। तो ऐसे हो सकता है कि ये तीन संख्याओं को यूज़ करके चौथी वाली संख्या बन रही हो। अब हमें देखना है कि यहाँ पर क्या लॉजिक लगेगा कि हम सात पाँच तीन का यूज़ करके ये तिरासी बना लें, एट्टी थ्री बना लें। तो देखते हैं भाई, यहाँ पर है सात पाँच तीन, तो कैसे हम एट्टी थ्री बना सकते हैं। तो अगर मैं सात का स्क्वायर करूं तो कितना हो जाएगा उनचास, पाँच का स्क्वायर करूं तो यहाँ पर सात का स्क्वायर उनचास, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और तीन का स्क्वायर नौ। अब ये जोड़ कर देखते हैं, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह पाँच तेईस का तीन हासिल दो, चार दो छः और दो आठ, एट्टी थ्री बन गया। अब यहाँ पर देखते हैं, छः का स्क्वायर होता है आपके पास छत्तीस, चार का स्क्वायर सोलह और दो का स्क्वायर चार। तो यहाँ पर छः छः बारह चार सोलह का छः हासिल एक, तीन एक चार और एक पाँच, फिफ्टी सिक्स। तो ये भी फिफ्टी सिक्स आ गया। तो अब यहाँ पर सेम लॉजिक लगाते हैं और देखते हैं ऑप्शन में मिलता है या नहीं। ऑप्शन में मिलेगा तब तो सही है, नहीं तो कुछ और अप्रोच हम ट्राई करेंगे। आठ का स्क्वायर करोगे आप कितना हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ, नौ का स्क्वायर कितना होता है नौ नौ इक्यासी और एक का स्क्वायर होता है एक। इन्हें सबको जोड़ देंगे, चार और एक पाँच और एक छः, ऐसे ही आठ और छः चौदह, वन फोर्टी सिक्स। तो वन फोर्टी सिक्स डी ऑप्शन में है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। समझ में आया कि भाई हमने क्या किया कि ये हमें बड़े नंबर दिखाई दिए इस कॉलम में, इस कॉलम में दो बड़े हमें नंबर दिखाई दिए, यहाँ पर था तिरासी, यहाँ पर था छप्पन। तो हमने अपना दिमाग लगाया कि ये छोटे नंबर यूज़ करके ये बड़ा नंबर बन रहा होगा, ऐसे ही ये छोटे नंबर यूज़ करके ये बड़ा नंबर बना होगा, ऐसे ही यहाँ पर ये छोटे नंबर यूज़ करके ये बड़ा नंबर बना होगा। तो हमने कोशिश की कि सात पाँच तीन का कैसे यूज़ करें कि 83 बना ले। तो यहाँ पर भाई हमने इन सबका स्क्वायर कर दिया, सात का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, और उन सबको जोड़ दिया और उससे हमारा बना तिरासी। ऐसे ही हमने सेम काम यहाँ पर किया, सेम काम हमने यहाँ पर किया और हमें अपना आंसर मिल गया 146। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात है आपके पास अट्ठारह पैंतीस सात चौबीस सोलह पच्चीस तेईस बत्तीस सात क्वेश्चन मार्क अट्ठावन पैंसठ और चार आप ऑप्शन आपको दिए गए हैं। आपको बताना है कि इस ऑप्शन में क्या आएगा, कि भाई ये क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। देखिए कि क्या अप्रोच हमारी लग सकती है कि जिससे हम अपने आंसर तक पहुंच जाएं।
तो भाई यहाँ पर तो ऐसा कुछ दिखाई दे नहीं रहा कि कोई बड़ी संख्या हो या फिर कोई छोटी संख्या हो कि हम छोटी संख्याओं का यूज़ करके कोई बड़ी संख्या बना लें, ऐसा तो यहाँ पे हमें कुछ नज़र आ नहीं रहा। तो फिर क्या करेंगे, हम ट्राई कर कर देखेंगे कि भाई ऊपर से नीचे या फिर दाएं से बाएं या फिर दो हम कॉलम का यूज़ करके तीसरा बना लें, ऐसा कुछ हम अपने अलग अलग चीज़ें ट्राई कर कर देखते हैं। तो अगर मैं पहले कॉलम की बात करूं अट्ठारह पैंतीस सात चौबीस, तो इसमें देखते हैं कि भाई ये है पैंतीस, है ना, ये है सात, ये है चौबीस, ये है अट्ठारह। तो हम किस प्रकार से कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, क्योंकि हमें ये क्वेश्चन मार्क निकालना है। तो भाई पैंतीस और सात कितना होगा, पैंतीस और सात हो जाएगा आपके पास बयालीस। बयालीस में से अगर मैं ये अट्ठारह माइनस करूं तो कितना आ जाएगा भाई, बारह में से आठ माइनस करोगे कितना आ जाएगा चार, यहाँ पर तीन में से एक करोगे दो, तो ये आ गया चौबीस। क्या किया हमने भाई, पैंतीस में क्या जोड़ दिया सात, उसके बाद ये कर दिया माइनस अट्ठारह। ऐसे ही हम सेम यहाँ पर काम करेंगे, पच्चीस में हम क्या जोड़ेंगे तेईस, तो पच्चीस में तेईस आप जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा पाँच तीन आठ दो दो चार अड़तालीस। अड़तालीस में से अगर मैं सोलह माइनस कर दूं तो कितना आ जाएगा बत्तीस हमारे पास, है ना। अड़तालीस में से जब आप सोलह माइनस करोगे तो आ जाएगा बत्तीस। तो सेम काम यहाँ पर करते हैं क्या कि भाई ये क्वेश्चन मार्क की जगह जो होगा प्लस अट्ठावन होगा और माइनस सात करेंगे तब आएगा हमारे पास पैंसठ। तो आप देखिए क्वेश्चन मार्क है ये, अट्ठावन में से सात माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा इक्यावन और ये है पैंसठ। अब ये इक्यावन इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस का, तो ये हो जाएगा क्वेश्चन मार्क पैंसठ माइनस के इक्यावन। जब पैंसठ में से आप इक्यावन माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, ये है चार और ये है एक, तो ये आ जाएगा चौदह। बी ऑप्शन में है तो बी ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा और यही होगा हमारा सही आंसर। एक बार और देख लेते हैं, अगर समझ में ना आया हो तो एक बार हम और फिर से देखते हैं कि हमने क्या किया है इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में हमें कोई भी ऐसी बड़ी संख्या या छोटी संख्या दिखाई नहीं दे रही थी कि हम छोटी संख्या का यूज़ करके कोई बड़ी संख्या निकाल लें। तब हमें अलग अलग अप्रोच अपने ट्राई करनी पड़ेंगी, है ना। और वो अप्रोच क्या हो सकती है हमारी कि भाई हम इधर से इधर चलें कि सोलह अट्ठारह सोलह का यूज़ करके ये सात बना हो, पैंतीस पच्चीस का यूज़ करके ये कुछ बना हो, या फिर इन दोनों का यूज़ करके ये बना हो, या फिर ये कॉलम है इसमें से यूज़ करके दो तीन संख्या यूज़ करके कोई तीसरी संख्या बन रही हो, कोई सा भी अब ऑपरेशन लग सकता है, तो वो हमें ट्राई करना होता है। तो जैसे कि यहाँ पर है, हमने क्या किया, यहाँ पर पैंतीस में ये सात जोड़ दिया, पैंतीस प्लस सात, उसके बाद ये अट्ठारह जो है ये माइनस कर दिया, तो हमें क्या मिल गया भाई चौबीस। सेम काम हमने यहाँ पर किया, पच्चीस में तेईस जोड़ दिया और उसमें सोलह माइनस कर दिया तो हमें मिल गया बत्तीस। तो सेम काम हमें यहाँ पर भी करना पड़ेगा क्या, यह क्वेश्चन मार्क में हमने क्या जोड़ा अट्ठावन और इसमें से माइनस क्या कर दिया सात, तो हमें क्या मिला पैंसठ। तो हमें यही बताना था कि भाई इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा, तो हमने इसे सॉल्व कर दिया और हमारा क्या आया चौदह या फिर फोर्टीन आ गया हमारा सही आंसर। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। और ये जो आपको ये कि भाई कैसे हम कौन सा ऑपरेशन यहाँ पे यूज़ करेंगे, क्या टेक्निक लगाएंगे, जैसे जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे उतनी आसानी से आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जल्दी जल्दी अप्रोच आपके माइंड में आएंगी। जैसे अगर हमने आपने अभी तो ये कितने क्वेश्चन किए हमने सात क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, जैसे आप बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे, पचास साठ क्वेश्चन आपने प्रैक्टिस कर लिए, तो आपके माइंड में एकदम क्लिक होगा कि भाई ये क्वेश्चन देख के भी आपको पता चलेगा कि ये अप्रोच लगेगी, ये अप्रोच नहीं लगेगी। तो इसके लिए आपको क्या ज़रूरी है, बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। तो मिलते हैं अगली क्लास में कुछ और क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।